नमस्कार साथियों, Infusion Notes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, अपन डेली Rajasthan Current Affairs की एक क्लास लेते हैं, जिसमें अपन उस दिन के करंट अफेयर को डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स gk के साथ कवर करते हैं और प्रत्येक क्लास के अंत में सुजस का सार देखते हैं, सुजस के न्यूज़पेपर को पढ़ते हैं। सर ऐसा क्यों करते हो? तो अभी cet के पेपर हो रहे हैं, आप इसमें लेवल देख रहे हो Rajasthan GK का और जो करंट अफेयर का लेवल पूछा जा रहा है, किस लेवल का पूछा जा रहा है। आगामी एक वर्ष में जितने भी एग्जाम है, आर एस पटवार, ग्राम सेवक, फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, जो भी एग्जाम होने हैं राजस्थान के अंदर, प्रत्येक एग्जाम के अंदर करंट अफेयर इसी लेवल का पूछा जाएगा। इसीलिए मैं कहता हूं कि डेली की Daily Current Affairs पढ़ लिया करो। करंट अफेयर और Rajasthan GK में 99% जो क्वेश्चन होते हैं वो सुजस में से ही पूछे जाते हैं। कैसे? करंट अफेयर के तो सीधे सीधे क्वेश्चन सुजस से बनेंगे। इसके अलावा सुजस में अगर किसी भी दुर्ग के बारे में, किसी भी मंदिर के बारे में, किसी भी नृत्य के बारे में चर्चा कर रखी है, हो सकता है वो करंट में नहीं आए, लेकिन वो Rajasthan GK में उस पोर्शन से क्वेश्चन आने की संभावना प्रबल रहती है। इसलिए ध्यान रखना है, सुजस की पत्रिका पढ़ते टाइम बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है। आगामी एक साल में अगर सिलेक्शन लेना है तो, और Daily Current Affairs की क्लास लेना बहुत ही जरूरी है अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो, क्योंकि Rajasthan GK के जो नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं वो सब करके आएंगे और जो थोड़े टफ आएंगे वो कोई नहीं कर पाएगा। करंट अफेयर के क्वेश्चन ऐसे होते हैं अगर जो बच्चा निकाल लेता है उसका सिलेक्शन पक्का हो जाता है। देख लो, अगर सिलेक्शन लेना है तो ये डेली की करंट अफेयर की क्लास ले लिया करो, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं। इस क्लास की डेली की क्लास की पीडीएफ और जो मंथली पीडीएफ आती है वो कहां पर मिलेगी मैं इस वीडियो के अंत में आपको बता दूंगा। चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, गोवा में आयोजित 24वीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप में राजस्थान के किन खिलाड़ियों ने क्रम से स्वर्ण व कांस्य पदक जीता है? तो राजस्थान के दो खिलाड़ी है जिनमें से एक ने तो स्वर्ण पदक जीता है, एक ने कांस्य पदक जीता है। पर इंपॉर्टेंट है जीता किसके अंदर है, तो वो जीता है 24वीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप के अंदर। ठीक है, तो लखन सिंह और पप्पू देवी, लखन सिंह ने तो गोल्ड मेडल जीता है, पप्पू देवी ने कांस्य पदक जीता है। गोवा में ये कहां पर आयोजित हो रही है, तो आप ध्यान रखना पणजी, गोवा की राजधानी पणजी के अंदर जो ओलंपिक स्टेडियम बना हुआ है वहां पर ये आयोजित हो रही है 24वीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप। ठीक है, इसके अंदर इनका खेल कौन सा था, यानी कौन से इवेंट में इन्होंने भाग लिया था, तो एस फोर हंड्रेड मीटर जो प्रतियोगिता हुई थी पुरुषों में, इसके अंदर लखन सिंह जी ने गोल्ड मेडल जीता था। आज की जो अपनी दो क्लास होती है, एक तो Rajasthan Current Affairs की तो होती है, एक इंडिया करंट अफेयर की भी क्लास होती है। आज इंडिया करंट अफेयर की क्लास में मैंने आपको बताया था, यही बताया था मैंने कि जो 24वीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप है वो गोवा की राजधानी पणजी के अंदर ओलंपिक स्टेडियम के अंदर हो रही है, जिसके अंदर लखन सिंह ने एस फोर जो हंड्रेड मीटर की फ्री स्टाइलिंग है उसके अंदर स्वर्ण पदक जीता है, उड़ीसा के कमलकांत ने रजत पदक जीता और हरियाणा के बलराज ने कांस्य पदक जीता है। S four hundred metre event की बात कर रहा हूँ। उसके आगे मैंने ये भी बताया था एक्स जो एस सिक्स सौ मीटर फ्री स्टाइल है उसके अंदर रजत पदक कविता ने जीता था, उड़ीसा की है, और कांस्य पदक पप्पू देवी ने जीता था जो कि राजस्थान की है। ठीक है, तो ध्यान रखना है इनका, इनका जो इवेंट है वो भी आप याद कर लेना, एस सिक्स हंड्रेड मीटर है।
ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। एस फोर और एस सिक्स के अंदर, एस फोर पुरुषों के अंदर लखन सिंह ने गोल्ड, एस सिक्स सौ मीटर महिलाओं के अंदर पप्पू देवी ने कांस्य पदक जीता, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, निम्न में से किन योजनाओं का नाम बदलकर मुख्यमंत्री नारी शक्ति प्रशिक्षण व कौशल संवर्धन योजना कर दिया गया है? ठीक है, अभी जैसे ही सरकार चेंज होती है योजनाएं चेंज हो जाती है, योजना तो वही रहती है, नाम चेंज कर देते हैं। ठीक है, तो नाम चेंज कर देते हैं, तो अब देखते हैं किन किन योजनाओं के नाम चेंज किया, जिन योजनाओं का नाम चेंज किया गया या तो उस योजना के पुराने डाटा या नया नाम पूछा जाएगा। ठीक है, तो इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण, इंदिरा महिला शक्ति और कौशल संवर्धन योजना, इंदिरा महिला शक्ति उद्यम प्रोत्साहन योजना, ये जो योजनाएं हैं इनका नाम चेंज कर दिया गया है। नाम क्या रखा है? मुख्यमंत्री नारी शक्ति प्रशिक्षण एवं कौशल संवर्धन योजना, इन तीनों योजनाओं का नाम एक रखा गया है। राजस्थान सरकार ने कुछ योजनाओं के नाम परिवर्तित किए, जिसके अंदर ये तो है ही कौन कौन सी, इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण तथा कौशल संवर्धन योजना, इंदिरा महिला शक्ति उद्यम प्रोत्साहन योजना हो गई। मुख्य इन दोनों का नाम चेंज कर क्या करे, नाम नया नाम क्या कर दिया गया, मुख्यमंत्री नारी शक्ति प्रशिक्षण व कौशल संवर्धन योजना। इसके अलावा इंदिरा महिला शक्ति उड़ान जो योजना थी और इंदिरा महिला शक्ति जागरूकता शिक्षा कार्यक्रम था, इसके अलावा एक और चलती थी इंदिरा महिला तथा बाल विकास शोध संस्थान जो चलती थी, अब इन तीनों का नाम चेंज कर दिया गया और इसको क्या दिया गया नया नाम, कालीबाई भील बालिका संबल योजना। क्या दिया गया? कालीबाई भील बालिका संबल योजना। इसके अलावा जो इंदिरा महिला शक्ति सम्मान तथा प्रोत्साहन योजना चलती थी और एक जो इंदिरा महिला शक्ति केंद्र चलते थे, अब उनका भी नाम चेंज कर दिया गया, उनका नाम क्या किया गया, पन्ना दाय सुरक्षा व सम्मान योजना। तो इन योजनाओं के नाम चेंज किए हैं, इसलिए एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। कौन कौन सी योजनाओं के नाम चेंज किए एक बार फिर बता देता हूँ। इंदिरा महिला शक्ति प्रशिक्षण व कौशल संवर्धन योजना थी, दूसरी इंदिरा महिला शक्ति उद्यम प्रोत्साहन योजना थी, तीसरी मुख्यमंत्री, ये दो जो योजनाएं थी इनका नाम क्या चेंज किया गया, मुख्यमंत्री नारी शक्ति प्रशिक्षण एवं कौशल संवर्धन। इसके अलावा इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना, इंदिरा महिला शक्ति जागरूकता योजना और इंदिरा महिला तथा बाल विकास शोध संस्थान थी, उसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है, कालीबाई भील बालिका संबल योजना। इसके अलावा इंदिरा महिला शक्ति सम्मान प्रोत्साहन योजना और जो इंदिरा महिला शक्ति केंद्र थे उनका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है, पन्ना दाय सुरक्षा व सम्मान योजना। तो इनको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, एक एक चीज को याद रखना है। ये सारी चीजें जो इस क्लास की डिटेल एनालिसिस की जो पीडीएफ आती है उसके अंदर ये सारी चीजें लिखी हुई होती है, वो कैसे मिलेगी, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रहा हूं, वहां से डाउनलोड कर लेना। अदरवाइज ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मैसेज कर देना। जैसे ही आप इस पर मैसेज करोगे बोल देना सर जो आपकी राजस्थान Daily Current Affairs की क्लास होती है उसकी पीडीएफ चाहिए, उसके बाद डेली आपको मिलती रहेगी, आपको रोज रोज मैसेज करने की जरूरत नहीं है। ये हमारी Website है W W dot infusion notes dot com. यहाँ पर क्या मिलता है, आप राजस्थान के किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, आप इंडिया के किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, राजस्थान में आर एस ग्राम सेवक, पटवार, vdo, REET, first grade, second grade, उन सब के नोट्स प्रोवाइड करवाते हैं इस Website के माध्यम से। हम आपको इस Website पे जाना, सारे नोट्स वहां पर मिल जाएंगे, नोट्स चेक कर लेना कौन से नोट्स आपको चाहिए वो नोट्स आपको मिल जाएंगे। नोट्स अकॉर्डिंग टू सिलेबस मिलेंगे, चीजें सारी अपडेट मिलेगी।
भाषा एकदम सरल मिलेगी जिसको आप खुद पढ़कर समझ सकते हो। इसके अलावा क्या मिलेगी, इंडेक्स, फ्लो चार्ट, डायग्राम, सारी चीजें, पुराने पेपर्स भी साथ में मिलेंगे, क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस बुकलेट के सेट मिलेगी साथ में, सारी चीजें आपको प्रोवाइड हो जाएगी। आप इस वेबसाइट को जाके चेकआउट कर लेना। ये हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है इन्फ्यूजन स्लैश नोट्स नाम से, वहां पर जितनी भी वैकेंसीज होती है उसको लेकर जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ वगैरह होती है, क्विज वगैरह होती है, वो सारे हम डालते रहते हैं, तो इसको भी आप फॉलो कर लेना अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हो तो। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा सेतु योजना को राजस्थान सरकार ने कालीबाई भील महिला संबल योजना में मर्ज कर दिया है, ये किस वर्ष शुरू हुई थी? ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ये 2019-20 के अंदर शुरू हुई थी, ठीक है, 2019-20 में ये योजना शुरू हुई थी और अब ये पूछी जाएगी, ठीक है, तो ध्यान रखना है। शिक्षा सेतु योजना को राजस्थान सरकार ने कालीबाई भील महिला संबल योजना में मर्ज कर दिया है और ये शिक्षा सेतु योजना 2019-20 के अंदर शुरू हुई थी। अभी जो कालू कालीबाई भील महिला संबल योजना थी उसके अंदर चार योजनाओं को मर्ज किया गया। चारों योजनाओं के नाम याद रखना, एग्जाम में पूछी जाएगी। ऐसा पूछी जा सकता है कि निम्न में से कौन सी योजना है जिसको कालीबाई भील महिला संबल योजना में शामिल किया गया है या नहीं किया गया है। दोनों क्वेश्चन आप तभी कर सकते हो जब आपको ये पता हो कि कौन कौन सी योजना या तो मर्ज है या नहीं है, ठीक है। चार योजनाएं मर्ज है। एक तो शिक्षा सेतु योजना है जो 2019-20 में शुरू हुई, अभी मैंने आपको बता दी। इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना, उड़ान योजना को भी कालीबाई भील महिला संबल योजना में शामिल कर दिया है। इंदिरा महिला शक्ति जागरूकता शिक्षा कार्यक्रम, जो इंदिरा महिला शक्ति जागरूकता शिक्षा कार्यक्रम था उसको भी कालीबाई भील महिला संबल योजना में शामिल कर दिया है। इसके अलावा इंदिरा महिला तथा बाल विकास शोध संस्थान को भी कालीबाई भील महिला संबल योजना में मर्ज कर दिया गया है। तो इन चार योजनाओं को कालीबाई भील महिला संबल योजना में मर्ज कर दिया गया है। और शिक्षा सेतु योजना 2019-20 में प्रारंभ हुई थी, जिसको कालीबाई भील महिला संबल योजना में शामिल किया गया है। आगे अब पढ़ते हैं सुजस का सार। बहुत सारी चीजें आज के सुजस के अंदर। अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में यूएई से तीन लाख करोड़ रुपए का ऐतिहासिक एमओयू हुआ है भाई, ध्यान रखना है। राजस्थान ये क्वेश्चन ये सभी पूछा जा सकता है कि अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में किस देश के साथ तीन लाख करोड़ रुपए का एमओयू हुआ है, तो यूएई के साथ। यूएई को क्या बोलते हैं? संयुक्त अरब अमीरात, इसके साथ हुआ है, ठीक है। पश्चिमी राजस्थान में साठ गीगावाट क्षमता की सोलर विंड एवं हाइब्रिड परियोजना लगेगी, इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, ध्यान रखना है। अभी जगह तो फिक्स नहीं हुई लेकिन पश्चिमी राजस्थान में ही लगाएंगे। क्षमता फिक्स हो गई है साठ गीगावाट, साठ गीगावाट क्षमता की सोलर विंड और हाइब्रिड परियोजना लगेगी, ठीक है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के साथ यूएई के निवेश मंत्री की बैठक हुई थी, यह यूएई के निवेश मंत्री है, ठीक है, ध्यान रखना है भाई, अपार संभावना है। ये निवेश प्रदेश के पश्चिमी जिलों में साठ गीगावाट क्षमता की सोलर विंड एवं हाइब्रिड परियोजना की स्थापना के लिए किया गया है और ये ये कंप्लीट है, ध्यान रखना है। यूएई को निवेश करने का न्योता है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने नौ से ग्यारह दिसंबर तक जयपुर में आयोजित होने वाला rising Rajasthan global investment summit दो हज़ार चौबीस के लिए इनको आमंत्रित किया। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यही है इसके अंदर, ये जितनी भी आजकल सुजस में आ रही है ये डेट पूछी जा सकती है भाई, नौ से ग्यारह दिसंबर।
पूछी क्या ये पूछी जाएगी, ऐसे मान लो पेपर बन गया है, ये छप गई है 9 से 11 दिसंबर जयपुर के अंदर होगी। क्या होगी? राजस्थान में अंदर जो राइजिंग राजस्थान ग्लोबल समिट है वो होगी 9 से 11 दिसंबर जयपुर के अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। इसके लिए ये अभी इतनी सारी चीजें चल रही है, प्री मीटिंगें चल रही है, तो अगर इजी क्वेश्चन आता है तो ये पूछा जाएगा 9 से 11 दिसंबर जयपुर के अंदर राजस्थान जो इन्वेस्टमेंट समिट मीट होगी उसका आयोजन होगा। यूएई है वो 3 लाख करोड़ रुपए खर्च करेगी, किस लिए करेगी कि पश्चिमी राजस्थान में 60 गीगावाट क्षमता की सोलर विंड और हाइब्रिड परियोजनाएं लगानी है उसके लिए। बारह में पांच सौ चौरासी करोड़ रुपए के छियालीस निवेशकों ने एमओयू साइन किए हैं भाई। उदयपुर के अंदर तेरह हजार करोड़ रुपए के एक सौ तिरासी एमओयू साइन हुए हैं, ठीक है, कोई खास इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। नवीनीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देकर नेट जीरो का लक्ष्य हासिल करेंगे ऊर्जा राज्य मंत्री। ऊर्जा राज्य मंत्री श्री हीरालाल नागर ने कहा है कि भारत नवीनीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देकर वर्ष 2070 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन यानी नेट जीरो के लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रही है। इसी का परिणाम है कि हमारे देश की स्थापित नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता 200 गीगावाट से अधिक हो गई है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, ध्यान रखना है। अपने भारत देश की स्थापित नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता कितनी हो गई है? 200 गीगावाट से ज्यादा हो गई है, ठीक है, जिसके अंदर राजस्थान उनतीस पॉइंट पिचासी गीगावाट स्थापित क्षमता के साथ इसमें सर्वाधिक योगदान दे रहा है। 3 स्टार है, सुजस के अंदर आया, इंपॉर्टेंट है। राजस्थान नवीनीकरण ऊर्जा के अंदर उनतीस पॉइंट पिचासी गीगावाट की सहायता कर रहा है, भारत की सबसे अग्रणी राज्य है, ठीक है, ध्यान रखना है। 200 गीगावाट से अधिक क्षमता है नवीनीकरण ऊर्जा की भारत की, जिसके अंदर उनतीस पॉइंट पिचासी गीगावाट की क्षमता किसमें स्थापित है? राजस्थान में स्थापित है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से। श्री नागर मंगलवार को जयपुर के होटल हयात में South Asian clean energy forum के उद्घाटन सत्र को संबोधित कर रहे हैं। ध्यान रखना है, South Asian clean energy forum के उद्घाटन सत्र को कौन संबोधित कर रहे हैं? तो हीरालाल नागर, जो कि ऊर्जा राज्य मंत्री हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने स्कॉटलैंड में वर्ष 2021 में आयोजित यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट चेंज सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन तथा कार्बन उत्सर्जन की समस्या से निपटने के लिए 5 सूत्री पंचामृत एजेंडा प्रस्तुत किया था, ठीक है। तो पंचामृत एजेंडा किस कार्यक्रम के अंदर प्रस्तुत किया गया था, ये सारी चीजें पढ़ लेना भाई, सारी इंपॉर्टेंट है, इसमें से कोई सा भी क्वेश्चन बन सकता है, अभी बता रहा हूं, ठीक है। और ये पीडीएफ के अंदर मिल जाएगी। मैं बोल रहा हूं आज की सुजस बहुत इंपॉर्टेंट है, आज की को पढ़ ही लेना, ये क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में पूछा जाएगा। और बता दो, अभी बता रहा हूं, पेपर आउट मान लेना, किसी ना किसी एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि जो जिलों की संस्कृति और हस्तशिल्प उत्पादन को आकर्षण करने के लिए दीपावली मेले का आयोजन कहाँ हुआ था और किसने किया था, यही पूछा जाएगा, डेट नहीं पूछी जाएगी। 27 अक्टूबर तक ये हो रहा है। इसके अंदर ग्रामीण विकास विभाग है वो इसको करवा रहा है, करवा कहाँ रहा है? इंदिरा गांधी पंचायती राज संस्थान है जयपुर के अंदर, वहां पर करवा रहा है। 27 अक्टूबर तक ये मेला जारी रहेगा। इस मेले में विभिन्न जिलों की सांस्कृतिक परिधान, भाषाएं, पारंपरिक उत्पादों का बेजोड़ नमूना देखने को मिल रहा है। राजस्थान के ब्लू पोट्री, कोटाडोरिया, लोहे के सामान, रोज प्रोडक्ट, लाख की चूड़ियां, आचार, नमकीन, ये सारी चीजें हैं, इनका वहां पर स्टॉल लगाए जा रहे हैं, तो ध्यान रखना है, ठीक है।
और ये करंट अफेयर में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको ये खबर पता होनी चाहिए। भर्तियों का दो साल का कैलेंडर जारी कर दिया राजस्थान राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड ने। OCTOBER 2024 से जून 2026 तक आयोजित होने वाली 70 भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर जारी किया है, जिसमें आवेदन, परीक्षा के दस्तावेज, सत्यापन समेत विभिन्न बिंदुओं की तिथिवार घोषणा की गई है। कैलेंडर के अनुसार 2024 में OCTOBER से दिसंबर तक 11 भर्ती परीक्षाएं आयोजित की जाएगी। मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा ने युवाओं के हितों को ध्यान में रखते हुए भर्ती परीक्षा आयोजित करवाने वाली एजेंसियों जैसे कर्मचारी चयन बोर्ड को भर्ती परीक्षा का शेड्यूल जारी करने और जल्द परीक्षा करवाने के निर्देश दिए थे। इस निर्देश की पालना से भर्ती परीक्षाओं की तारीखों में संशोधित कैलेंडर जारी किया गया है। ये ये चीजें हुई है। तो भाई आगामी एक साल के अंदर वैकेंसी जी वैकेंसी है, सिलेक्शन लेना है तो डेली की Daily Current Affairs की क्लास ले लिया करो। ये नोट्स परचेज कर लेना, बहुत ही काम आएंगे। और जो Daily Current Affairs की क्लास की पीडीएफ है वो कहाँ से लेनी है, सारी चीजें मैंने बता दी, ठीक है। अपनी पढ़ाई जारी रखो, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। मिलते हैं कल फिर नए सेशन के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।